सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की हमारी रिवीजन क्लास। देखिए हमारा पहला प्रश्न क्या है, मानव तस्करी पर अंकुश लगाने के लिए आरपीएफ रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स ने कौन सा ऑपरेशन शुरू किया? ऑपरेशन आहत। एक ऑपरेशन अमानत भी शुरू किया था रेलवे ने। अगर किसी पैसेंजर का ट्रेन में या फिर प्लेटफॉर्म पे अगर कोई सामान छूट जाता है, इनके हाथ लगता है, तो ये उसे अपने पोर्टल पे डाल देंगे ताकि आप उसे पहचान करके कलेक्ट कर सको। उसके लिए चलाया था ऑपरेशन अमानत। बताओ कन्नड़ के कबीर के नाम से प्रसिद्ध अभी किस सामाजिक कार्यकर्ता का निधन हो गया? तो कन्नड़ का कबीर इनको कहा जाता था, नाम है इब्राहिम सुतार। फिर है भारत प्रेस स्वतंत्रता रिपोर्ट 2021 में Top पे कौन है? तो आंसर होगा जम्मू कश्मीर। अच्छा मुझे तो ये बताओ वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे कब मनाया जाता है और वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में भारत की रैंक क्या थी जिसको जारी करता है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर, ये आप बताओ। अब बताओ जेएनयू दिल्ली की पहली महिला कुलपति कौन बनी? तो आंसर होगा शांति श्री धुलीपुड़ी पंडित। 2032 में समर ओलंपिक कहाँ पे होंगे? ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में। और 2028 के कहाँ पे होंगे? लॉस एंजलिस में होंगे। दो हज़ार चौबीस के आपके पेरिस फ्रांस में, 2020 के आपके हो ही चुके हैं Tokyo Japan. International Olympic committee की बात कर लें, स्थापना होती है 1894 23 जून को, इसीलिए 23 जून को इंटरनेशनल ओलंपिक डे मनाते हैं आप लोग। और इसका हेडक्वार्टर मिलेगा लुजैन स्विट्जरलैंड में, अध्यक्ष हैं थॉमस बाक। बताइए दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम ये कहाँ पे बनेगा? जयपुर में बनेगा, भारत का दूसरा और दुनिया का तीसरा, क्योंकि दुनिया का सबसे बड़ा स्टेडियम क्रिकेट स्टेडियम आपका है गुजरात में, गुजरात के अहमदाबाद में मोटेरा स्टेडियम, जिसे आप नरेंद्र मोदी के नाम से जानते हैं। दूसरा है ऑस्ट्रेलिया का मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड, तीसरा बनेगा जयपुर में। मध्य प्रदेश के होशंगाबाद शहर का नाम बदल के क्या कर दिया? नर्मदापुरम कर दिया। और भोपाल के हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम रानी कमलापति के नाम पे कर दिया। आपको बता दूं भारत का पहला जियोलॉजिकल पार्क भी बनेगा जबलपुर में ही। अंडर 19 विश्व कप खिताब किसने जीता? भारत ने, इंग्लैंड को हरा के। और देश का पहला आर्टिफिशियल सलालम कोर्स कहाँ पे खोला गया? तो आंसर होगा भोपाल में। भोपाल मध्य प्रदेश में है और मध्य प्रदेश ही बनाएगा देश की पहली साइबर तहसील। उसके अलावा भी आपको बता दूं कि मध्य प्रदेश सरकार ने ग्वालियर में अभी पहला ड्रोन मेला भी आयोजित किया था। मध्य प्रदेश में ही विश्व संगीत तानसेन उत्सव का भी आयोजन हुआ था। मध्य प्रदेश के जबलपुर में बनेगा भारत का पहला जियोलॉजिकल पार्क, ये मैंने आपको ऊपर भी बताया। और मध्य प्रदेश के इंदौर जो है ये भारत का पहला वाटर प्लस सर्टिफिकेट पाने वाला पहला। और मध्य प्रदेश के बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में भारत की पहली hot air balloon wild life safari भी शुरू हुई थी। अच्छा बताओ खिजाड़िया बर्ड सेंचुरी कहाँ पर है? गुजरात में है। इसके अलावा एक और याद रखो, बकीरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये आपको मिलेगा यूपी में, और ये अभी दोनों के दोनों न्यूज़ में थे क्योंकि इन दोनों को अभी भारत की रामसर साइट की जो सूची है उसमें शामिल किया गया था। इस तरह से अब टोटल रामसर साइट भारत में हो गई है 49। रामसर शहर आप जानते हो ईरान में है, जहाँ पे 2 फरवरी उन्नीस सौ इकहत्तर नाइनटीन सेवेंटी वन को रामसर कन्वेंशन हुआ था, इसलिए 2 फरवरी को हम आर्द्र भूमि दिवस के रूप में भी मनाते हैं, वेटलैंड डे। और रामसर शहर किस झील के किनारे स्थित है? कैस्पियन झील। अच्छा, भारत की पहली रामसर साइट कौन सी थी? चिल्का लेक, जो कि उड़ीसा में 1981 में बनी थी ये। बताइए शून्य भेदभाव दिवस, जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे कब मनाया? 1 मार्च को। थीम क्या थी? Remove laws that harms, create laws that empower. विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस 1 मार्च को मनाते हैं। विश्व श्रवण दिवस 3 मार्च को होता है, वर्ल्ड हियरिंग डे। थीम क्या थी? To hear for life, listen with care. विश्व वन्यजीव दिवस हम 3 मार्च को ही मनाते हैं। इसकी थीम थी recovering key species for ecosystem restoration, यानी कि पारिस्थितिकी तंत्र की बहाली के लिए प्रमुख प्रजातियों को पुनर्प्राप्त करना। राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस ये आपका 4 मार्च को होता है। इसकी थीम है युवा दिमागों का पोषण, सुरक्षा संस्कृति विकसित करें, यानी कि nurture young minds, develop a safety culture. विश्व मोटापा दिवस, वर्ल्ड ओबेसिटी डे 4 मार्च को मनाया। थीम थी एवरीबडी नीड्स टू एक्ट। फिर है जन औषधि दिवस 7 मार्च को मनाया। थीम क्या है? जन औषधि जन उपयोगी। वैसे नेशनल आयुर्वेद डे हम कब मनाते हैं? धनतेरस के दिन मनाते हैं। 2021 में हमने इसे 2 नवंबर को मनाया था। बताओ अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को होता है। थीम थी एक स्थायी कल के लिए आज लैंगिक समानता, यानी कि gender equality today for a sustainable tomorrow. और राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाते हैं? 13 फरवरी को। सरोजिनी नायडू जी की जयंती होती है उस दिन, जिन्हें नाइटिंगेल ऑफ इंडिया या भारतीय कोकिला भी कहते हैं। अच्छा, ग्रामीण महिलाओं का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब होता है? ये भी याद रखो, 15 अक्टूबर को। फिर बताओ विश्व टेनिस दिवस 7 मार्च को मनाया। एक्चुअली में मार्च के पहले सोमवार को मनाते हैं, तो 2022 में हम इसे 7 मार्च को मना रहे हैं। धूम्रपान निषेध दिवस ये मार्च के दूसरे बुधवार को मनाया जाता है। नो स्मोकिंग डे 9 मार्च को मना रहे हैं इस बार। थीम क्या है? क्विट योर वे। और वर्ल्ड नो टोबैको डे प्रश्न पूछा तो आज का उत्तर क्या होता? 31 मई, 31 मई। अभी डब्ल्यू एच ओ ने, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने कौन से एप्लीकेशन को लॉन्च किया था पता है? क्विट टोबैको एप्लीकेशन को, याद रखना। अब हम पुराने महीने के Current Affairs का रिवीजन कर लेते हैं, बढ़ते हैं आगे।
और हाँ गाइज, अनअकैडमी आपके लिए लेकर के आया है बढ़िया बैचेस ताकि आपकी तैयारी हो एकदम पक्की। तो आज ही सब्सक्राइब करें अनअकैडमी प्लस को। और देखो बैचेस यहाँ पे आपको बेसिक लेवल से लेके हाई लेवल तक के मिल जाएंगे और जितने भी बैचेस हैं, जितने भी कोर्सेज हैं, उनमें आपको डेडिकेटेड डाउट सेशंस भी मिलेंगे। मतलब ये एक ऐसा मौका होगा जहां पर आप अपने एडुकेटर्स के साथ लाइव इंटरेक्ट करके अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। और इसी सब्सक्रिप्शन में आपको मॉक टेस्ट भी मिलेंगे, वो भी डिटेल्ड एनालिसिस और एक्सप्लेनेशन के साथ। तो अगर आप बैंक एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये बिल्कुल सही मौका होगा इस अपॉर्चुनिटी का लाभ उठाने का, क्योंकि देखिए जल्द ही जितने भी आपके बैचेस चल रहे हैं, जितने भी कोर्सेज हैं, उनमें प्राइस बढ़ने वाले हैं, प्राइस हाइक्स होने वाले हैं, वो भी 25% तक। तो आप अगर अपने कोर्स को आज ही सेलेक्ट करके बाई करते हैं और अपना कोड crack exam 10 यूज करते हैं तो जितनी आज करंट प्राइस चल रही है उसमें भी आपको 10% का डिस्काउंट मिलेगा। वरना कुछ दिन बाद अगर आप बाई करते हैं तो वैसे भी 25% तक फीस बढ़ जाएगी। उसके बाद आप crack exam 10 कोड यूज भी कर लोगे तब भी आपको ज़्यादा प्राइस ही देने पड़ेंगे। तो पहले आप डिसाइड कीजिए कि आपको कौन सा बैच लेना है, उसके बाद यूज़ कीजिए CRACK EXAM 10 कोड और 10% इंस्टेंट डिस्काउंट का फ़ायदा उठाइए। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम बढ़ते हैं आगे। तो बताइए तुर्कमेनिस्तान के राष्ट्रपति अभी कौन बने? सरदार बर्डीमुखादोव। तुर्कमेनिस्तान जिसकी कैपिटल अशगबत है, करेंसी है तुर्कमेनिस्तानी मनत। बताओ विश्व जल दिवस वर्ल्ड वाटर डे हम मनाते हैं 22 मार्च को। थीम क्या थी इस बार? Ground water making the invisible visible. और 22 तारीख से 3 डे आप लोगों ने याद करे होंगे। 22 मार्च को तो ये वाटर डे हो गया, फिर इसके एक महीने बाद 22 April को अर्थ डे मनाएंगे, फिर उसके एक महीने बाद 22 मई बायोडाइवर्सिटी डे मनाएंगे। अगला है बीएनपी परिबास ओपन टूर्नामेंट 2022 में महिला एकल का खिताब वुमेन सिंगल टाइटल किसने जीता? ईगा स्वीटेक ने जीता है, ये पोलैंड की टेनिस प्लेयर हैं। और मेन सिंगल टाइटल जीता टेलर फ्रिट्ज ने, ये यूएस के प्लेयर हैं। बताओ उत्तराखंड के सीएम के रूप में अभी किसने शपथ ली थी? पुष्कर सिंह धामी ने। भारत और किस देश के बीच में एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है? लमित ये 2022 ये हुआ तो सेशल्स और भारत के बीच में हुआ। ये कहाँ पे हुआ? सेशल्स में ही हुआ था। सेशल्स ये ईस्ट अफ्रीकन कंट्री है जिसकी कैपिटल होती है विक्टोरिया। सेशल्स रुपए यहाँ की करेंसी है और प्रेसिडेंट है वेवल रामकलावन। अगला है प्रिट्जकर पुरस्कार 2022 जीतने वाले पहले अफ्रीकी कौन बने? फ्रांसिस केरे। और किस क्षेत्र में दिया जाता है ये प्रिट्जकर पुरस्कार? वास्तुकला के क्षेत्र में, आर्किटेक्चर में। और पहले भारतीय कौन थे ये पुरस्कार पाने वाले? बालकृष्ण दोषी थे। इंडियन सुपर लीग 2021-22 का खिताब किसने जीता? हैदराबाद फुटबॉल क्लब ने। किसको हरा के? केरला ब्लास्टर्स को। किस राज्य में डोल उत्सव या कह दीजिए डोल यात्रा त्योहार ये मनाया गया? पश्चिम बंगाल में। रंगों का त्योहार होता है एक तरह से ये। और ये जो त्योहार है भगवान कृष्ण और माता राधा को समर्पित है।
विश्व युवा गुणवत्ता रिपोर्ट के अनुसार 2021 में दुनिया का सबसे प्रदूषित देश बताया गया बांग्लादेश को। भारत इसमें पांचवें स्थान पर रहा। और राजधानी शहर में बात करेंगे कैपिटल सिटी में तो दिल्ली Top पे था, सेकंड पे ढाका था। किस भारतीय को यूनाइटेड नेशन के सलाहकार बोर्ड में अभी शामिल किया गया? जयती घोष को। फिर बताइए भारत और किस देश के बीच में एक्सरसाइज है डस्ट लेक, ये हुई उज्बेकिस्तान और भारत के बीच में अभी। कहाँ पे? उज्बेकिस्तान में हुई। ये इसका तीसरा संस्करण था 2022 में। देखो उज्बेकिस्तान की कैपिटल ताशकंद है, करेंसी सोम है, प्रेसिडेंट है शौकत मिर्जियोयेव। बताओ विश्व मौसम विज्ञान दिवस वर्ल्ड मेटेरोलॉजिकल डे कब मनाया गया? तो आंसर होगा तेईस मार्च को। थीम क्या रही? Early warning and early action. और वैसे वर्ल्ड मेटेरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड। अच्छा, नाइट फ्रैंक के ग्लोबल हाउस प्राइस इंडेक्स 2021 में भारत की रैंक क्या है? 51 है। टर्की Top पे है इस पे। किस राज्य ने भ्रष्टाचार विरोधी हेल्पलाइन शुरू करने की घोषणा की अभी? पंजाब ने। और किस राज्य के नरसिंह पेट्टई नागस्वरम को जीआई टैग दिया गया? ये एक तरह का शास्त्रीय पवन संगीत वाद्य यंत्र है, तमिलनाडु का है, जिसको मिला है जीआई टैग। बताइए विश्व number one tennis player Ashleigh Barty ने संन्यास की घोषणा कर दी, वे किस देश की हैं? ऑस्ट्रेलिया की। 25 वर्ष की उम्र में रिटायरमेंट ले लिया उन्होंने। आपको बता दूं उन्होंने तीन ग्रैंड स्लैम जीते हैं अपनी लाइफ में। अभी 2022 का ऑस्ट्रेलियन ओपन में वुमेन सिंगल जीता, पिछले साल 2021 में विंबलडन ओपन में वुमेन सिंगल जीता और फिर 2019 में फ्रेंच ओपन में वुमेन सिंगल जीता। बस यूएस ओपन ही रह गया था उनसे, वो नहीं जीत पाई। चलिए अगला देखिए, तेरहवां ग्रीन स्टॉर्म फोटोग्राफी पुरस्कार किसने जीता? मोहम्मद रजा मासूमी ने, ईरान के हैं ये। किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री बाउबे मागा का निधन हो गया? माली। ये वहां पे 2017 से लेकर 2019 तक प्रधानमंत्री रहे थे। माली की कैपिटल होती है बमाको, सीएफए फ्रैंक यहाँ की करेंसी है। बताओ शहीद दिवस अभी मनाया गया था, वैसे तो साल में दो बार मनाते हैं। तेईस मार्च को अभी भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी हुई थी तो उनके सम्मान में मनाया जाता है, और महात्मा गांधी जी की याद में भी मनाते हैं हम तीस जनवरी को। तो ये दो डे हो गए। बताओ किस देश के पूर्व राष्ट्रपति शहाबुद्दीन अहमद का निधन हो गया? बांग्लादेश के थे ये। 1996 से लेके 2001 तक ये बांग्लादेश के प्रेसिडेंट रहे थे। तो अब कल के Current Affairs का भी हम लोग रिवीजन करेंगे। बताइए फिर विनय सामरस्य पहल किसने शुरू की? तो आंसर होगा कर्नाटक राज्य ने, जिसका उद्देश्य क्या है? राज्य के ग्राम पंचायतों में छुआछूत को खत्म करना। भारतीय भुगतान परिषद पेमेंट काउंसिल ऑफ इंडिया के अध्यक्ष बन गए विश्वास पटेल।
भारत और किस देश के बीच में वरुण 2022 एक्सरसाइज हुआ था, जो कि एक नौसैनिक अभ्यास है? फ्रांस, फ्रांस और भारत के बीच में। आपको बताया फ्रांस के साथ हम वरुण, गरुड़ और शक्ति नाम की एक्सरसाइज करते हैं। ये जो है वरुण, जो कि एक नौसैनिक अभ्यास है, कहाँ पे हुआ? अरब सागर में हुआ ये। उत्कल दिवस कब मनाया गया? 1 अप्रैल को, जिसे उत्कल दिबासा भी कहते हैं। उड़ीसा की स्थापना हुई थी इस दिन, इसलिए मनाते हैं। कतर 2022 के लिए आधिकारिक अल रिहला फीफा विश्व कप बॉल को अभी लॉन्च किया गया। किसने लॉन्च किया? अदिदास ने। एक्चुअली में ये अल रिहला ये एक फुटबॉल है जिसे अदिदास ने बनाया है फीफा विश्व कप 2022 के लिए, जिसका नाम रखा है अल रिहला। इस बॉल को पूरी तरह से पानी आधारित स्याही और गोंद से बनाया गया है, जो अपने आप में पहली बार है। देखो अदिदास जो है ये 1970 से वर्ल्ड कप के लिए गेंद बना रहा है और ये इसकी फोर्टीन्थ नंबर की फुटबॉल है। और ये फीफा विश्व कप 2022 कहाँ पे होंगे? कतर में होंगे, इस साल के लास्ट में होंगे। किस राज्य ने कैदियों के लिए व्यक्तिगत ऋण देने की योजना शुरू की? तो आंसर होगा महाराष्ट्र। तो इसमें क्या होगा? कैदियों को और उनके परिवारों को उनके रहने की स्थिति में सुधार करने और, और कानूनी मामलों से संबंधित खर्चों को पूरा करने में मदद करने के लिए पचास हज़ार रुपये का लोन देने की घोषणा की है। तो महाराष्ट्र के जो राज्य सहकारी बैंक हो गए वो 7% ब्याज पे पचास हज़ार रुपये तक का लोन दिया करेंगी। और इस तरह के लोन को क्या कहा जाएगा? खावती ऋण कहा जाएगा। और फास्टर एप्लीकेशन को भी लॉन्च किया था किसने? हमारे सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस एन वी रमन्ना है, जो 48 नंबर के हैं। यहाँ पे फास्टर मतलब होता है fast and secure transmission of electronic records, मतलब अदालत के जो भी ऑर्डर्स हो गए, जो भी डॉक्यूमेंट्स हो गए, उनको जल्दी से बिना किसी तीसरे व्यक्ति के हस्तक्षेप के उसे अपने डेस्टिनेशन में पहुंचाया जा सकेगा इस फास्टर एप्लीकेशन के थ्रू। अभी सुप्रीम कोर्ट ने सुपेश पोर्टल को भी लॉन्च किया था। इस पोर्टल सुपेश की फुल फॉर्म हो गई supreme court portal for assistance and court efficiency. अच्छा, अभी 1 अप्रैल से लेकर 7 अप्रैल तक कौन सा दिन मनाया गया या कौन सा सप्ताह मनाया जा रहा है? तो अंधता निवारण सप्ताह। किसने स्टार्टअप फाउंडर्स हब प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया? माइक्रोसॉफ्ट ने। उद्देश्य है भारत में स्टार्टअप्स को सपोर्ट करना। वैसे नेशनल स्टार्टअप डे कब मना रहे हम लोग? 16 जनवरी को। तो गाइज ये था आज का आपका रिवीजन वाला सेशन। सेशन अच्छा लगा है तो लाइक करके शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.